हेलो दोस्तों हाव आई यू कैसे हैं आप सब लोग और आज में अपने चैनल पे डेल i3 10th generation laptop की unboxing करने वाला हूँ दोस्ते इसका model नंबर है Dell Inspiron 3593 से model की मैंने पहले unboxing करी थी लेकिन दोस्तों वो i5 पे आता था और यह i3 पे आता है तो बहुत major difference है क्योंकि उसमें आपकी 512 SSD हार्डिस थी और इस वाले model में 1TB की normal हार्डिस है और साथ में यह 4GB RAM के साथ आता है तो काफी अच्छा laptop है लुक से में अगर आप एक budget laptop लेना चाहते हैं सेम लुक के साथ तो आप इस laptop को ले सकते हैं क्योंकि i3 10th generation है काफी latest है और configuration भी इसकी अच्छी है और लुक सेम लगबग silver करर की है और इसका price भी आपको काफी अच्छा मिल जाएगा आप offline और online दोनो कर सकते हैं तो चलिए फटा-फट से इसके unboxing start करते हैं अगर आपको इसके regarding है किसी और laptop के regarding मुझसे question पूछना हो तो आप मुझसे जुरूर पूछ सकते हैं मैं उसके definitely answer देता हूँ तो पहले out of the box देखते हैं और फिर इसके unboxing start करते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं model नंबर दोस्तों आप देख सकते हैं laptop की first look dell लिखावा है center में और यह silver कर रहा है आप देख सकते हैं पूरा silver कर रहा है first look तो आप ने देख ली और यह है back side से और center में इंस्प्राउन लिखावा है यहाँ पर बड़ी सारी cooling wind बना रखी है heating के लिए निकलने के लिए और आप देख सकते हैं इसमें रबड के चार stop बने वे stability के लिए और थोड़ी सी height कर रखी है ताकि आपकी cooling wind से heat निकलती रहे और मैं back side से आपको यह भी दिखायाता हूँ कि जो इसमें speaker आते हैं वो दो आते हैं और आप देख सकते हैं वो भी दोनों यहाँ पर से हैं यहाँ पर उसकी grill बना रखी है यह देखिए दोनों side speaker है इ silver color का है तो look up काफी अच्छी लग रही है चलिए अब इसकी side look में आपको दिखाता हूँ charging के लिए point आ रहा है एक साथ में LED light ले रखी है अगर आप चार्ज करेंगे तो वो red color की जलेगी बैटरी जब चार्ज करेंगे और जब full charge हो जागी battery तो white color की light हो जागी एक HDMI का port आता है दोस्तों एक LAN card है दो USB port है साथ में एक audio का jack है और यह दोनों USB आपके 3.0 पर होंगे मैं इधर से दिखायाता हूँ front look में आप देख सकते हैं इस तरह से और आप देख सकते हैं थोड़ा सा नीचे इधर को curve जा रहा है इस जगा पे mouse spread है उसकी वेरे से थोड़ा सा curve दिया हूँ और आप इधर भी देख सकते हैं दूसरी तरफ की जो मैं look दिखा रहा हूँ इस तरफ एक card reader आता है साथ में USB 2.0 port होगा यह definitely और साथ में एक lock के बना हूँ है तो आप देख सकते हैं इस तरह से look है इसकी चलिए अब इसको on करके check करते हैं चलिए दोस्तों laptop को खोल लेते ह कैसी है इसकी दोस्तों front look पूरी black card की है काफी अच्छी मुझे quality दिख रही है black card का है jet black है total अंदर से और center में camera लगावा है दोस्तों इस जगा पे और mic है साथ में Dell की branding है center में और यहाँ पर i3 core i3 लिखावा है जिसको मैं अभी थोड़ा सा close-up में आपको दिखाऊंगा की की front look है अंदर से total पूरा black है और बाहर से पूरा silver है दोस्तों आप देख सकते हैं थोड़ी सी matte look है यहाँ पर अगर आपको दिख रही हो screen पे मैं तोड़ा सापको दिखायाता हूँ इस तरह से matte look है दिख रहा होगा core i3 10 generation है यहाँ आप से clear दिखायाता हूँ आपको यह द दोस्तों इसके साथ यह वाला charger आता है डेल का छोड़ा सा charger है इसमें इंडिकेशन है green light जलेगी जब आप on करेंगे यह देखिए 45W पर है और 19.5 वोल्ट पर है और दोस्तों इसकी पिन इस तरह से यह आप देख सकते हैं चलिए दोस्तों इसको on करते हैं और इसका speed test check करें कितने seconds के अंदर यह on हो जाता है और यह 26 seconds के अंदर यह on हो गया है तो काफी अच्छी speed का हूँगा यह वन टीबी नॉर्मल हर्डिस के साथ यह अच्छी speed दे रहा है और booting speed बुझे तो अच्छी लगी 10 generation पर यह तो इसलिए fast है और इसमें दोस्तों window 10 pre-loaded आती है दोस्तों यह boot हो चुका है आप देख सकते हैं और मैं अब इसमें word कोल के दिखाता हूँ आपको दोस्तों यह office 365 के साथ आता है आपको इसको register करना है internet requirement मांग रहा है और आप अपनी email address डाल के इसको register कर सकते हैं एक साल के लिए आपको free हो जाएगा साथ में दोस्तों इसमें macfp free आता है मैं वो भी दिखाया तो आपको यह देखिए और यह 15 months के लिए free मिलेगा आपको इसको भी आपको internet चाहिए यह stamp पर internet ढूंड रहा है आपको activate करना है और 15 months के ल लांग रहा है क्योंकि मैंने अभी activate नहीं करी हुए net देंगे तो automatic activate हो जाएगी device manager में आप दिख सकते है Bluetooth इसमें आता है दोस्तों camera है यह Intel UHD graphics आपको दिख रहा होगा clear तो यही वाले graphics इसमें आते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं Intel UHD graphics आपको clearly दिख रहा होगा screen पर और आप देख सकते हैं total जो available graphic memory है वो 2059 MB है 2 GB के आसप आप मान सकते हैं और dedicated यह video memory है जो main इसमें graphic card है Intel का है और UHD graphics है 128 MB पर तो dedicated आपके पास 128 MB ही मिलेगा दोस्तों मैंने इस laptop की full unboxing आप सबके लिए कर दी बहुत ही अच्छा laptop है और भार से silver करका आता है और अंदर से jet black है थोड़ी सी matte look है और काफी अच्छा laptop है look तो इसकी बिल्कुल 3593 i5 जेनरेशन वाले जो 10 जेनरेशन की मैंने unboxing करी थी बिल्कुल same वैसी look है समय दोस्तों तो आप इस वारे laptop को ले सकते हैं क्योंकि i5 तो 50 से अबब था 55 57 की रेंज में वह laptop है और जो यह वारा laptop है यह आपको 38 39 के रेंज के आसपास या 36 में भी शायद कुछ websites पे online available है तो काफी अच्छा laptop है price भी की अच्छी है 10th generation पे और मुझे speed काफी अच्छी मुझे उमीद नहीं थी कि इतनी अच्छी यह speed मिल जाएगी क्योंकि वह अले laptop पे हमें 9 सेकंड जूर मिल रही थी क्योंकि वह 512 SSD हर्डिस पे था और यह आपका 1 dB की normal हर्डिस पे है और उसके बाब जूद भी मुझे 26 seconds के अंदर यह on हो गया तो काफी अच्छी speed मिली और booting speed अच्छी है मुझे इसमें काफी देर मैंने use किया मुझे कोई गरम नहीं हो रहा है यह heating की problem मुझे नहीं नजर आ रही है नहीं तो generally कई laptops गरम होते हैं काफी जादा तो उस हिसाब से तो मुझे ठीक लगा है laptop और speed ठीक है battery backup इसका मुझे 4-5 hours आराम से मिल जाएगा और म आप इसे अराम से use कर सकें mouse को तो overall मैंने इस सब का unboxing आप सब के लिए कर दी तो चलिए next video में फिर मिलेंगे तो चलिए मेरे channel को please subscribe कीजिए और मेरे videos को like के जिए चलिए फिर मिलेंगे